दोस्तो क्या आप अपने स्मार्टफोन को और फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो जी हाँ दोस्तो इस वीडियो में ऐसे ही टेक्लोजी के बारे में बतने जा रहो कि जो आने अवले समय में हमारे स्मार्टफोन पर आएगी तो दोस्तो मैं हूँ विकास और आप देख रहे ह तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो आज हम कॉलगांफ क्युक्टार 4 के बारे में बात करेंगे तो कॉलगांफ क्युक्टार 4 के पहले कॉलगांफ क्युक्टार 1,2,3 इस सारे ऐसे 3 वर्जन आ चुके अगर आज की डेट में हमें अपना स्मार्टफोन फिफ्टी प चार्ज करना हो, तो हमें normal charger से कम से कम उसको 60 minute लगेंगे, ऐसे वे callcom का 1.0 अगर चार्ज यूज करेंगे तो उसको 48 minutes, अगर callcom quick charge 2 यूज करेंगे तो उसमें 24 minutes और callcom quick charge 3 अगर यूज करेंगे तो उसको कम से कम 20 minutes का time लग जागा, लेकिन हाली में जो Qualcomm Quick Charge 4 लांच हो आए तो उससे अगर हमें 50% सिर्फ 15 मिनिट में चार्ज करने की शमता रखता है तो दोस्तो Quick Charge 4 की बात करें तो यह टेक्नलोजी आने वाले समय में Qualcomm Snapdragon 835 के साथ आएगी पाच मिट में हम पाच घंटे तक मोबाइल चार्ज करने की कैपसिटी यह Qualcomm Quick Charge 4 रखता है तो दोस्तो Qualcomm Quick Charge 4 को इस तरह सी डिजैन किया है कि वो सुपिरियर चार्ज सोलूशन के साथ वर्क करता है और वो पिछले चार्जर के मुकबले और तेजी से फास्ट चार्जिंग करता है तो दोस्तो Qualcomm Quick Charge 4 यह टेक्नलोजी Dual Charge Parallel टेक्नलोजी पर चलती है तो दोस्तो Qualcomm Quick Charge 4 ने अभी तिसरी बार I.N.O.V. Intelligence Negotiation of Optimization Voltage यह एक Dual Charge टेक्नलोजी, Qualcomm Quick Charge 3 की बात करें तो इसमें Dual Charge Plus टेक्नलोजी थी और Qualcomm 4 में Dual Charge Plus यह टेक्नलोजी लदी है यह एक Power Management अल्गरित्म पर चलने वाली टेक्नलोजी है तो दोस्तो इनोग का यही काम होता है कि वो बैटरी पावर को अप्टिमाज करता है और Thermal Condition में अच्छी तरसे Power Transfer कर सकता है दोस्तो फिचर के अगर बात करें तो Qualcomm Quick Charge 4 में Safety और Protection का खास खयाल रखा है इसमें कुछ additional layer add किये कि इस से आपकी बैटरी ओवर चार्ज और हीट होने से बचा सकते और Qualcomm Quick Charge 4 में कुछ फिचर ऐसे हैं कि जैसे 3 layer over voltage protection, 3 layer over current protection और 3 layer over temperature protection वैसे फिचर Qualcomm Quick Charge 3 में थे वैसे ही Qualcomm Quick Charge 4 में भी वही फिचर दिये और इसमें Supplym नाम का एक ऐसा फिचर दिया है कि उस फिचर से हमारे Power Supply की Quality और Condition को डिटेक करते चार्ज प्रोसेस स्टार्ड करता है, अगर Qualcomm Quick 4 के बारे में बात करें तो वो USB PD के साथ आएगा तो दोस्तो USB PD मतलब Android 7.0 के compatible document पर चलने वाली टेक्नलोजी है तो दोस्तो Qualcomm Quick 4 अभी USB C के साथ भी आएगे तो दोस्तो Qualcomm Quick 4 के अगर बात करते ये टेक्नलोजी Snapdragon 835 के साथ आएगी और ये टेक्नलोजी 2017 के जानिवरी मेने में पहले हाप में आने की उम्मिदे तो दोस्तो इसी के साथ मेरी वीडियो खतम होदी अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे होगी तो प्लीज शेर कीजिए लाइक कीजिए और सस्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को वीडियो के नीचे दियोए सस्क्राइबर बटन को सस्क्राइब करना ना बुलिए धन्यवाद, जय हिन और अपना खायल देखेगा